नमश्कार दोस्तों वेते भार्थी की इस कड़ी में मैं रश्मिल आपका स्वागत करती हूँ आज की हमारी रेसिपी है एपल का मुरपा एपल का मुरपा एक बारों बहने बनने वाला मुरपा है क्योंकि एपल साथ भराता है और एपल का मुरबा बेहर स्वादिश्ट और बेहर पॉस्टिक होता है एपल का मुरबा बनाने के लिए हमें चाहिए एक किलो मीडियम साइज के एपल एक किलो चीनी और एक गिलास पानी तो चलिए देखते हैं कैसे बनता है एपल का मुरबा एपल का मुरपब वनाने के लिए हमने 1 kg लिये है, यह मध्य मकार के एपल है और इसमें हम 1 kg चीनी डालेंगे तो इसलिए सबसे पहले हम एपल को छीलते हैं एपल को छीलने के बाद हम इसके 4 टुकड़े करेंगे इस तरह से इसके बीजे जो है इसे इलग करना होगा इस तरह से हम इसके बीजे इलग करके चार बड़े बड़े पीस कर लेंगे इसी तरह से हम बाकी एपलों को भी छील के चार पीस करके रख लेंगे एपल का मुरबबा बनाने के लिए हम कोई गहरा बर्तन लेंगे हमने इसके प्रेशर कूकर कर इस्तमाल किया है इसमें हम गिलास पानी डालेंगे और इस देड़ गिलास पानी में हम एट किलो चीनी डालेंगे चीनी को इसमें पिघलने देंगे जी देखिए चीनी अब मैल्ट हो गयी है और अब इसमें हम एपल डालेंगे एपल को हम साफ पानी से धोके भगोने वे साफ पानी से धोके उसके बाद इसमें डालना शुरू करेंगे ओपल को ठोड़ा-सा सब चीनी में ऊपण नीचे करनीजे और इसे अब पकने दीजे एपल का मुरबबा दो स्टेज में बनता है इसके बनाने में हमें दो दिन लगते हैं आज हम पहले स्टेज को खा रहें आपको पहली स्टेज में एपल को हमें भौट देन नहीं पकाना है इसको हमें 7-8 मिनट पकाने के बाद इसे बन कर देना है तो अभी इसे हम 7-8 मिनट पकाते है 7-8 मिनट हो गए है एपल को पकते हुए एपल थोड़ा से सॉफ्ट हो गए है और अब इसको हम गैस को हम आफ कर देंगे और इसको जो है अगली स्टेज जो है इसकी वो हम इसे कल बनाएंगे क्योंकि एपल का मुरब्बे में अगर हमें पीसिस चाहिए तो इसे हमें दो स्टेज पे वराना पड़ता है अब एक थाल में हम पानी डाले लेंगे इतना पानी की कुकर का नीचे का तल्ला डोग जाए और इसकी कुकिंग जो है वो स्टॉप हो जाए अब इस थाल पे हम इस कुकर को इस तरह से ढग देंगे और इसके बाद कुकर का लेट जो सीटी हटा के हमने रखा है इससे हम लगा देंगे अब इस तरह से कल तक इसी तरह से रहेगा 24 घंटे हो गए है अब हम कुकर के लेट खोलेंगे यह देखिए सेव के अभी तक बड़े बड़े पीसिस जो है अभी मौझूद है 24 गंटे बाद ही इसी तरह से तो आज हम इसकी दुबारा से को क्लिन शुरू करते हैं दूसरी स्टेज में इसको हम करीज दस मिनट पकाएंगे और फिर इसे बन कर देंगे मुरब्य को जितने धीमे धीमे पका है उत्ता अच्छा बनता है इसके पीसिस इंटैक्ट रहते हैं और इनके अंदर रस भड़ता है तो इसे अराम से कर स्टेज में ही पकाना चाहिए इसे हम 10 मिनट के लिए पकाएंगे बहुत तेज ते जिसे नहीं चलाना है वहना पीसिस चूट लाएंगे हलके हलके हाथों से इस तरह से चलाएंगे अब इसमें उबाल आना शुरू हो गया है तो उबाल आने लगे तो हम गैस के आज धीमी कर देंगे और पांसाथ मिनट इसको और पकने देंगे उसके बादे फिर से बंद कर देंगे यह देखिए चाशनी हमारी थोड़ी गाड़ी होनी शुरू हो गई है इस तरह थे थलक अब इस स्टेज में इसको हम कुकिंग को फिर से स्टॉप करेंगे गैस को आफ करेंगे कुकिंग करने के लिए हम इसको यहां पर बंद कर देंगे और उसके बाद फिर से हम कुकर का लिट लगा के दुबारा से एक पर आत में पानी लगके फिर से लग देंगे यह करीब द अब इसे फिर से हमने एक बार कुकिंग के लिए रख दिया आज तेज अर्खेंगे हम इसे तेज आज में उस तेर तक पकाएंगे जब तक कि चाष्णी गाड़ी होनी ना शुरू हो जाए अब यह फाइल स्टेज की इसकी कुकिंग हो रही है इसको बहुत ध्यान से पकाना ह Damnation, Mila, इसमान है अब इसको हम तेज आज में हम पकाने के साथ में काफी देज आज में पका लिया है इसको हम आज को द Def возможné में दीमी कर देंगे और इसकी चाष्णी को कि चॉक चेक करदें एक लजन में पटाएंगे उसमें हम इसको थोड़ा सा देकते हैं अभी चाशनी में ताद ही आया है, इसे थोड़ा और पकाना पड़ेगा, अभी यह कुछ दिर और पकेगा, आज को ठीमी करके पकाएंगे, मुरब्बा जलते तयार होने वाला है, अज पर रखेंगे, अब यह मुरब्बा करीब करीब तयार हो गया है, इसकी चाशनी को एक अगर हम चैक कर लेते हैं, यह दिखी, तार बन रहा है, अब यह मुरब्बा हमारा करीब करीब तयार होने वाला है, दो तीन मिरट इसे और पकाने के बाद, अब इसको हम बंद कर देंगे, और ठंडा होने देंगे, यह देखिए, यह मुरब्बे के पीस वैसे के वैसे ही ह अगर एक साथ पकाएंगे, तो यह मुरब्बा नहीं बन पाएगा, यह जैम की तरह हो जाएगा, अब गैस बंद कर रहे हैं, और यह मुरब्बा तयार है, और इसे थंडा होने देते हैं, जैसको आफ कर देते हैं, मुरब्बे को एक बार फिर से एक थाल में, इसमें की पा हुआ है, रख देंगे, और इसको ठंडा होने तक खुछ देर खुला रहें देंगे, एक गंटा हो गया है, अब हम इस मुरब्बे को एक साफ कपड़े से ढख देंगे, इस बार आपको कुकर को लिट से नहीं ढखना है, इस बार इसे कपड़े से ही ढखना है, और इसको ठ एक उठनदा हो गया है अब हम एक ठाका कपडा हटाते है और देखते हैं आप जारीन सेथ हिखेनya हों निए सेंद 통 control पूरी गाड़ी हो गयी है और सेट हो गयी है और तो पूरी तरह से तयार है और इसको घारीन में निकान है इसके पीस निकाल कर हम देखते हैं यह देखिए पूरा पीस निकला है और यह मुरब्ब्ब पूरी तरह से तैयार है इस मुरब्ब में एक भी प्रेजर्वेटिव ने डले है इसके बाउजूद इसकी लाइफ बहुत जाता है और यह खराब नहीं होगी इसको आप इसके बा का मुरब्बा जिसको हमने एर टाइट जार में रखा है इसे आप पूरी पराथा ब्रैट जिसके साथ भी चाहे खाए और सेहत बनाईए उमीद है आपको हमारे आज की रेसिपी पसंद आई होगी अगर आपको हमारे रेसिपी पसंद आई तो हमारे चैनल वेंजन भारती स हम आपके साथ एक नई रेसिपी के साथ हाजिर होगी तब तक के लिए नमस्कार